हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास सेकंड मैथ्स का chapter one, what is long and what is round. Long होता है लंबा और Round होता है गोल गोल। Guess its name. Children love Uncle Mikku. He plays with them every day. बच्चे मिक्कू अंकल को बहुत प्यार करते हैं और वो उनके साथ रोज़ खेलते हैं। Today he has kept different things in his bag. और आज मिक्कू अंकल अपने बैग में अलग अलग तरह की बहुत सारी चीज़ें लाए हैं। The game is guess its name. और उस गेम का नाम है गेस इट्स नेम। गेस का मतलब है अंदाज़ा लगाना, ठीक है। Guess what I have in my hand. I will tell you what it feels like. आपको गैस करना है कि मेरे हाथ में क्या है, मैं आपको बताऊंगा कि मुझे कैसा लग रहा है। तो बच्चों, मिक्कू अंकल एक बैग लाए हैं, उसमें उन्होंने अलग-अलग तरह की चीज़ें डाली हुई हैं, कोई बड़ी, कोई छोटी, कोई गोल। और मिक्कू अंकल अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर बैग के अंदर हाथ डालेंगे और कोई एक चीज़ पकड़ेंगे। जैसे ही वो कोई चीज़ पकड़ेंगे, उनको कैसा लग रहा है कि वो मोटी है, गोल है, वो बच्चों को बताएंगे। और फिर बच्चा अंदाज़ा लगाएगा और बताएगा अंकल के हाथ में क्या है। Uncle Mikku puts his hand in the bag. अब अंकल मिक्कू ने अपना हाथ बैग के अंदर डाल लिया। Team A sings a song. देखो बच्चों, पिक्चर में एक टीम ए है और एक बी है। तो टीम ए क्या कर रही है? गाना गा रही है। क्या गाना गा रही है? Find out with your eyes shut, well touch it with your hands and tell, tell us, tell us how it feels. We guess its name and win the game. तो बच्चे क्या गाना गा रहे हैं? बच्चे गा रहे हैं कि अपनी आंखें अच्छी तरह बंद करके उस चीज़ को टच करो, हाथ लगाओ, पकड़ो अपने हाथ में और फिर हमें बताओ कि आपको कैसा लग रहा है, वो कैसी चीज़ है, और हम उसका नाम गैस करेंगे और जीतेंगे इस गेम को, ठीक है। तो मिक्कू अंकल क्या बताते हैं? मिक्कू अंकल बताते हैं कि उसके दो सिरे हैं। एक सिरे से वो कैसी है? पॉइंटेड है। पॉइंटेड का मतलब होता है तीखी नोकीली। और दूसरे सिरे से वो फ्लैट है, चपटी है, मगर वो गोल गोल है जैसे पाइप होती है।
तो आप उसका नेम बताइए। टीम ए से पेंसिल, टीम ए क्या बोलती है? वो पेंसिल है। Do you also think so? क्या आप भी यही सोचते हो?
Yes.
Now you think of a different answer for Uncle Mikku's question. क्या इस क्वेश्चन का कोई और आंसर भी हो सकता है? हाँ बच्चों, इस क्वेश्चन का एक आंसर हो सकता है पेन, क्योंकि पेन की भी एक एंड पॉइंटेड होती है और दूसरी एंड फ्लैट होती है। Now it is the turn of team A to touch and guess. अब टीम ए की बारी थी, वो टच करके और गेस करके बताएंगे। Everybody sings, tell us, tell us how it feels, we guess its name and win the game. A child from team A put his hand in the bag. Others in team A have to guess. Can you help them? Team A में से एक बच्चा अपना हाथ उस बैग के अंदर डालता है और बाकी बच्चे गेस करते हैं। क्या आप उनकी मदद कर सकते हो? वो बच्चा बोलता है, round all around, has no corners, I can roll it in my hand, guess what it is. बच्चा बोलता है कि मेरे हाथ में जो चीज़ है वो चारों तरफ से गोल गोल है, उसका कोई कोना नहीं है और मैं उसको अपने हाथ में रोल कर सकता हूँ। तो क्या है वो? तो वो क्या है बच्चों? वो है बॉल। बॉल का ना कोई कॉर्नर होता है, वो हर तरफ से गोल होती है और उसको रोल कर सकते हैं, ठीक है। Then is the turn of team B to feel and guess and so the game goes on. तो बच्चों ऐसे ही टीम बी ने करना है और ये गेम ऐसे आगे चलता रहेगा। Now you play this game in teams. Put different things in a bag. A cloth is tied on one child's eye. She puts her hand in the bag. She touches it and says what it feels like. Her team has to guess the name. तो बच्चों अब आप भी ये गेम खेल सकते हो। एक बैग में अलग-अलग तरह की चीज़ें डालकर एक बच्चा अपनी आंख में पट्टी बांध लेगा और उस बैग के अंदर हाथ डालेगा और बताएगा टच करके कि कैसा फील हो रहा है और उसकी टीम गैस करेगी, ठीक। आगे हम करेंगे how strong is the post card. Post card कितना स्ट्रॉन्ग है यानी मजबूत है। Hold a post card from one corner. If you keep a book on it, can it hold the book? आपको पोस्ट कार्ड एक कॉर्नर से पकड़ना है और दूसरे कॉर्नर पर बुक रखनी है उसके ऊपर। तो फिर आपको देखना है क्या ये पोस्ट कार्ड बुक उठा सकता है। तो बच्चों ऐसे हम करेंगे तो ये पोस्ट कार्ड बुक नहीं उठा सकता। You may take any other card. अगर आपके पास पोस्ट कार्ड नहीं है तो आप कोई भी कार्ड ले सकते हैं या आप चार्ट लेकर उसको पोस्ट कार्ड के साइज का काट कर उसे भी यूज़ कर सकते हैं।
Now try this, roll a post card to make a pipe. अब आपको क्या करना है, पोस्ट कार्ड लेना है और उसको पाइप के शेप में रोल करना है। Use tape to stick the, और टेप लेके उसके दोनों कॉर्नर्स को चिपका देना है, ठीक है। Put a book on it, फिर उसके ऊपर आपको बुक रखनी है। Does the post card hold it, क्या पोस्ट कार्ड उसको रख पा रहा है अपने ऊपर। See how many books it can hold, और फिर देखो अगर रख पा रहा है तो कितनी बुक्स रख पा रहा है, ठीक है। तो बच्चों ऐसे पाइप बनाओगे जब आप पोस्ट कार्ड का, तो वो बुक होल्ड कर लेगा। आपको फिर ये देखना है कि वो कितनी बुक्स होल्ड कर सकता है, ठीक है। ये एक एक्टिविटी है, ये आप आराम से कर सकते हैं। Hurry up, be quick. Childrens are sitting in a circle in the class. बच्चे क्लास के अंदर सर्कल बनाकर बैठ जाते हैं। They are playing this game by clapping and singing. अब वो इस गेम को तालियां बजाकर और गाकर खेलेंगे। What is long, what is round, look around, look around. इसमें वो बोल रहे हैं क्या लंबा है, क्या गोल है, अपने आसपास देखो। Reena says a bat is long, a ball is round, look around, look around. और रीना बोलती है बैट लंबा है और बॉल गोल है, ठीक है। All children are singing what is long, what is round, look around, look around. सब बच्चे यही गाना गा रहे हैं। और Meenu says a bottle is long, a cap is round, look around, look around. Meenu बोलती है बोतल लंबी होती है और उसकी कैप गोल होती है। And the game goes on, और ऐसे ही गेम चलती रहती है। Now you play this game in your class. Take turn to name two things, one long and one round. Do not repeat the things which others have named. तो बच्चों अब आपको ये गेम अपनी क्लास में खेलना है और कोई दो नाम बताने हैं ऐसी चीज़ों के जो एक लंबी हो और एक गोल हो, मगर कोई भी नाम रिपीट नहीं करना जो दूसरे बच्चे ने पहले बता दिया हो। तो एक आप बता सकते हैं हॉकी एंड बॉल और दूसरे आप बता सकते हैं knife and lemon. Hockey and knife long हो गए और बॉल एंड लेमन राउंड हो गए, ठीक है। What rolls what slides, क्या रोल कर रहा है और क्या स्लाइड यानी फिसलना या खिसक रहा है। Look at the picture, picture में देखो some children are rolling and some are sliding things in the park. Picture में कुछ बच्चे रोल कर रहे हैं और कुछ स्लाइड कर रहे हैं, और आप देखो कि कौन-कौन रोल कर रहा है और कौन-कौन स्लाइड कर रहा है। ये जो बच्चा ऊपर झूले पर बैठा है ये क्या कर रहा है, स्लाइड कर रहा है, और दूसरा भी ऊपर से नीचे आ रहा है तो वो भी स्लाइड कर रहा है, और लड़की जो नीचे लेटी है ये रोल कर रही है। जो बच्चा बॉल के साथ खेल रहा है वो बॉल क्या कर रही है, वो भी रोल कर रही है, और जो बच्चा ये बक्सा लेके जा रहा है ये बक्सा क्या कर रहा है, ये बक्सा स्लाइड कर रहा है।
There are some things which can roll and some which can slide. यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो रोल कर सकती हैं और कुछ स्लाइड कर सकती हैं। There are things which both roll and slide. और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो स्लाइड भी करती हैं और रोल भी करती हैं। ये देखो बच्चों, ये जो बच्चे कैरम बोर्ड खेल रहे हैं पिक्चर में, इसके पास जो स्ट्राइकर होता है और ये गीटीज होती हैं, तो ये क्या करती हैं, ये स्लाइड भी करती हैं और रोल भी करते हैं। ये स्ट्राइकर को ऐसे लेटा कर जब मारते हैं तो ये क्या करता है, स्लाइड करता है, खिसकता है। और जब स्ट्राइकर को खड़ा करके इसको धक्का देंगे तो ये क्या करेगा, रोल करेगा, ठीक है। Look at things around you. अपने आसपास चीज़ें देखो जो रोल करती हूँ, स्लाइड करती हूँ और रोल और स्लाइड दोनों करती हूँ। इन बॉक्सेस में लिखनी है आपने, ठीक है। थिंग्स विच रोल, रोल में आप लिख सकते हो orange, ball, pencil, watermelon, pipe. और स्लाइड्स में लिखो आप बुक, बॉक्स, फ़ोन, शार्पनर और डाइस। और बोथ में लिखो bangle, cylinder, wheel, coin and pen. इन सबको बच्चों अगर आप खड़ा करके पुश करोगे तो ये स्लाइड करेंगे और जब इनको लटा कर पुश करोगे तो ये रोल करेंगे, ठीक है। माई टाइनी ट्री. बच्चों आगे आपको एक छोटा सा पेड़ बनाना है। आपको एक शीट लेनी है, उसे रोल करना है और उसके एंड्स पे टेप लगा देनी है। फिर उसको ऊपर, वो जब पाइप बन जाएगा फिर उसको ऊपर से सीजर के साथ कट करके स्ट्राइप्स बना देनी है, ठीक है। फिर वो एक छोटा सा ट्री बन जाएगा। द टॉलेस्ट टावर, टॉलेस्ट का मतलब सबसे ऊंचा। First let us make a tower with boxes. Let us see who can make the tallest tower. I will make the tallest tower. देखो बच्चों, ये पिक्चर में तीन बच्चे हैं, उन्होंने क्या किया है, बॉक्स लेके अपने अपने टावर बनाए हैं। तो सबसे बड़ा टावर किसका है, ये लड़की का है, ठीक है। Collect different things such as boxes of different kinds, balls, erasers, match boxes etcetera. बच्चों आपको भी ये टावर बनाना है तो उसके लिए क्या करते हैं, डिफरेंट काइंड ऑफ बॉक्सेस, अलग अलग तरह के बॉक्सेस ले लो, बॉल, इरेजर और मैच बॉक्सेस ले लो, फिर उनके साथ टावर बनाओ, ठीक है। Make your tower using different things, only match boxes और ओनली टिन्स। फिर अकेला बॉक्सेस, मैच बॉक्सेस और टिन्स के साथ बनाओ। फिर उसके बाद मिक्स करके बनाओ, टिन्स पहले नीचे टिन्स रख दो, ऊपर मैच बॉक्सेस रख दो, ऐसे फिर मिक्स टावर बनाओ, ठीक है बच्चों।
बच्चों, आगे है coin play. Try doing these with your coin. आपको ये अपने कॉइन के साथ करना है, ठीक है। Hold the coin like this. Coin को आप ऐसा खड़ा करके पकड़ो। फिर make the coin spin. Does it look like a ball? फिर कॉइन को क्या करो, स्पिन करो, घुमा दो। जब वो घूमता है तो देखो क्या वो बॉल की तरह लगता है। यस, कॉइन को जब आप स्पिन करोगे वो बॉल की तरह लगेगा। आगे है does a coin roll, does it slide? Try. क्या कॉइन रोल करता है, क्या कॉइन स्लाइड करता है? यस बच्चों, कॉइन रोल भी करता है, स्लाइड भी करता है। Can you make one rupee coin stand like this? क्या आप एक रुपये को ऐसे खड़ा कर सकते हो? यस बच्चों, हम कर सकते हैं किसी स्पोर्ट के साथ, जैसे वॉल की स्पोर्ट के साथ, ठीक है। Try doing the same using two rupee coin and five rupee coin. और ऐसे ही आप दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्के को भी कर सकते हो, ठीक है। बच्चों, हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अगर आपको इसकी explanation समझ आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.